कॉंग्रेस आंसद राहूल गांधी ने ट्वीट कर कहा कि नियत साफ नहीं है जिनकी तारीख पे तारीख देना स्ट्राइटजी है उनकी इस ट्वीट पर आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं बीजेपी नेता विक्की नीमा और कॉंग्रेस नेता मदू सुधन भल लिका देख किसानों का भला करते हैं यह इंसा तो आप लोग पहला रहे हो किसानों को घुम्रा कर रहे हो उनके बार में सोच नहीं रहे हो जिस तरह आज सब राज्ये के किसान भाईयों खूसे पंजाब और हडियाने के जापी गुवर्मेंट है मां की लोगी इसका आदोलन कर रहे हैं देश के प्रदान मंतरी जीनों ने 370 राम जन्व भूमी तीन तलाक का एक इत्यासिक फेसला लिया है और देश को एक उज्वल क्यों ले जा रहे हैं पर आप भी नहीं चाह रहे हो कि देश उज्वल हो यह किसान भाईयों का भला हो किसान उनकी करें आप भी गुम्रा कर र रहे हो जिसकी निये साब है हम तो बेटने को तैयार है हम तो के रहे कि आप बेटो आप लोग के किसी टाले ताले दे जा रहे हो आप ये पास कुछ काम नहीं है और आप देश के किसानों को गुम्राग के सिवा आपके करने कोई काम नहीं है राउल जी ये देश एक तरक्की विकास एक उज्वल की ओड़ जा रहा है मैं आप सहनूरत करना चाहता हूं इस देश के बारे में सोचो और ये हैंसा और आप जो काम कर रहे हो वो गलत है आज राउल घांदी जी का एक ट्वीट आया है नियत साफ नहीं है जिनकी तारिक पे तारिक देना इस्टेटेजी है उनकी मैं सरकार से अगरा करना चाहता हूं कि मुट्रेस करिए आप किसानो lapse पररिक जोटीए जा रहे हैं कि!!!!!!!! अगर आपकी नियत साफ है और किसानों केचट में अगर आप काम करना चाहते हैं तो आप किसानों के साथ बेटकर एक घंख में कि इसका प्रेंना लें कि prison के हित में और काध करें crucif death किसान के हित्में कार्य करती रही है और करती रहे कि क्योंकि मेरा व्यक्ति का तुरुक्त से विए मानना है कि किसान आमारे देश की वह धरोवर है थरॉषक किसान मजबूत होंगे तो पूर देश कुसाल रहेगा इसलिए मैं आप से पुना वापिस से आगरा करता हूं सरकार से कि जो यह अभी मुद्दा चल रहा है किसानों का इस मुद्दे पे सरकार किसानों के साथ बेठके किसानों के उचित निर्णा को मान कर किसानों के हित में Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries